Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, मुझे काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट करके एक क्वेश्चन पूछा है कि सर मैं एक नया यूट्यूबर हूं और मेरा यूट्यूब चैनल जो है वो अभी मोनेटाइज नहीं हुआ है, तो क्या मुझे अभी अपने यूट्यूब चैनल के लिए adsense अकाउंट बना लेना चाहिए या फिर मैं अपना adsense अकाउंट बाद में बनाऊं जब मेरा यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाए उसके बाद मैं अपना adsense अकाउंट बनाऊँ या पहले बनाऊँ। प्लीज़ मेरे इस कन्फ्यूज़न को दूर कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, आप में से काफ़ी सारे यूट्यूबर्स के मन में भी ये क्वेश्चन हमेशा रहता होगा और अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं तो आपके मन में ये क्वेश्चन ज़रूर होगा। और आज की इस वीडियो में मैं आपके इस क्वेश्चन का आंसर करने वाला हूं, इस प्रॉब्लम का कंप्लीट सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूं कि आपको अपना adsense अकाउंट कब बनाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, छोटी सी वीडियो है इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं कि यूट्यूब से मोनेटाइजेशन के थ्रू अर्निंग करने के आपके दो तरीके हैं। एक तो है कि आपके चैनल के ऊपर अगर आप लॉन्ग वीडियोस बनाते हैं तो आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम लास्ट 365 दिन यानी कि एक साल के अंदर होने चाहिए। पिछले एक साल में आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का जो क्राइटेरिया है वो पूरा होना चाहिए, उसके बाद ही आप अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए भेज सकते हैं। या फिर अगर आप शॉर्ट चैनल बनाते हैं तो आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 10 मिलियंस व्यूज़ आपके पिछले 90 दिनों के अंदर पूरे होने चाहिए, उसके बाद आप अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो जब आपका ये क्राइटेरिया इन दोनों में से अगर आपका लॉन्ग का है या शॉर्ट का है जो भी है, उसमें जब ये क्राइटेरिया आपका कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आपको मोनेटाइजेशन अप्लाई करने का ऑप्शन आपके सेटिंग्स के अंदर आ जाता है आपके चैनल के ऊपर। वहाँ पे आप जब जाके अप्लाई करते हैं तो अप्लाई करने के बाद आपके वहाँ पे एक चीज़ पूछता है आपसे कि google adsense आपके पास पहले से है या फिर आपको नया क्रिएट करना है। तो फ्रेंड्स, आपको अपना google adsense उसी टाइम बनाना चाहिए। अगर आपको पहले बनाएंगे तो आपको उससे मुश्किलें हो सकती हैं। अब मैं आपको बता देता हूं कि पहले बना के रखने से क्या होता है कि मान लीजिए आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है और आपने अपना adsense अकाउंट पहले ही शुरू में ही बना लिया, जैसे ही आपने चैनल बनाया उसी समय आपने अपना adsense अकाउंट भी बना लिया और मान लीजिए आपका चैनल मोनेटाइज होने में आपको छः महीने, साल, डेढ़ साल, दो साल लग गए, तो आपका जो वो पुराना वाला adsense है उसको आप भूल ही जाएंगे। क्योंकि जब आप यहाँ पे इस स्टेप पे पहुँचेंगे अप्लाई करने के लिए और यहाँ पे दोबारा से अपना adsense अकाउंट बनाएंगे तो आपका वो क्रिएट ही नहीं होगा, क्योंकि एक adsense अकाउंट एक आदमी का एक ही बार बन सकता है। मतलब अगर मैं अपना एक adsense अकाउंट बनाऊं तो मेरा एक ही adsense अकाउंट बनेगा, मैं दो adsense अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकता। खुद एक आदमी का एक ही बन सकता है लाइफ टाइम के लिए, ठीक है। तो आपको इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको जब आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करने जाएँ उसी समय अपना adsense अकाउंट बनाएँ, उससे पहले आपके adsense अकाउंट का कोई यूज़ नहीं है। तो फ्रेंड्स 2023 में आपको अपना adsense account कब बनाना चाहिए मैंने आपको ये डिटेल में बता दिया। अगर आप भी आपको फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.